तो इन तीन traffic source के माध्यम से आपको मंथली 160 मिलियन तक का traffic मिल जाता है। दोस्तों, आज के हमारे पहले traffic source का नाम है slide share dot net. Slide share dot net basically एक पीडीएफ शेयरिंग की वेबसाइट है, जिसके ऊपर आप किसी भी कैटेगरीज की पीडीएफ क्रिएट कर सकते हैं। पीडीएफ के अंदर आप अपने effort links, CP links, website के लिंक्स को ऐड कर सकते हैं और इस वेबसाइट के ऊपर शेयर कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं लोग किस तरीके से यहाँ पर अपनी पीडीएफ शेयर कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर इस बंदे ने अपनी पीडीएफ शेयर किया है एंड इसको यहाँ पर 219 के व्यूज़ मिले हैं। यहाँ पर इसको 180 के व्यूज़ मिले हैं, इसको 126 के व्यूज़ मिले हैं, 55 के व्यूज़ मिले हैं। इसी प्रकार से आप यहाँ पर अपनी पीडीएफ शेयर करते हैं, अच्छे से उसका एसईओ करते हैं, डेफिनेटली आपको भी यहाँ पर इस तरीके से व्यूज़ मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। आप यहाँ पर कैटेगरीज भी देख सकते हैं, किस कैटेगरी के ऊपर आप अपनी पीडीएफ बना सकते हैं, किस किस कैटेगरी के ऊपर आप यहाँ से traffic प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सारी कैटेगरीज दिखाई दे रही हैं जिनके ऊपर आप वर्क कर सकते हैं और इसके माध्यम से आप यहाँ पर बहुत सारा traffic प्राप्त कर सकते हैं। अगर हम इस वेबसाइट के स्टैट्स की बात करें तो मैं आपको बता दूं, इस वेबसाइट के माध्यम से आपको मंथली 76 मिलियन तक का traffic मिल जाता है। वह जितना भी traffic आपको यहाँ पर मिलता है उसके अंदर सारा traffic आपको मिलता है गूगल से। वैसे अगर आप इस वेबसाइट के ऊपर कंसिस्टेंटली वर्क करते हैं, यहाँ पर आप अपने कंटेंट को अच्छे से बनाकर अपलोड करते हैं तो आपका कंटेंट गूगल पर रैंक करता है और वहाँ से आपको traffic मिलना स्टार्ट हो जाता है। अब आपको इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करना है उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर साइन अप का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अगर आपके गूगल, फेसबुक या एप्पल के ऊपर आईडी है तो आप यहाँ पर सिंगल क्लिक में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। नहीं तो आपको यहाँ पर आना है, ईमेल एड्रेस डालना है, पासवर्ड क्रिएट करना है, I am not robot इसके ऊपर टिक करना है, then continue इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके पास एक ईमेल आएगा जहां पर आपको अकाउंट वेरीफाई करने के लिए कहा जाएगा, तो आपको वहां पर अपने अकाउंट को वेरीफाई करना है, प्रोफाइल को ऑप्टिमाइज़ करना है और स्लाइड शेयर डॉट नेट के ऊपर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों, जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपनी पीडीएफ्स को कैसे शेयर करना है उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ।
तो पीडीएफ को शेयर करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, अपलोड इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेलेक्ट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। जहाँ पर भी आपने अपनी पीडीएफ को सेव कर रखा है आपको उसको ओपन कर लेना है। ह्यूमन वेरिफिकेशन आपको यहाँ पर कर देना है। आपकी पीडीएफ यहाँ पर अपलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी पीडीएफ के अनुसार टाइटल डाल देना है, डिस्क्रिप्शन डाल देना है। पीडीएफ के अंदर ही आपको अपनी ऐप लिंक्स वगैरह को ऐड कर देना है, कैटेगरी सेलेक्ट करना है, टैक्स सेलेक्ट करना है, प्राइवेसी के अंदर आपको पब्लिक चूज़ करना है, देन पब्लिश इसके ऊपर क्लिक करना है। जितने लो कंपटीशन के कीवर्ड के ऊपर वर्क करेंगे उतने ही आपके कंटेंट के गूगल के ऊपर रैंक होने के चांस बनेंगे, उतना ही आपको यहाँ पर ट्रैफिक मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर अपना कंटेंट शेयर करना है और इसके माध्यम से आपको यहाँ पर बहुत सारा ट्रैफिक प्राप्त कर लेना है। अब हम आज के दूसरे traffic source की बात करने वाले हैं। तो आज के हमारे दूसरे traffic source का नाम है BuzzFeed dot com. BuzzFeed dot com basically एक आर्टिकल व पोस्ट शेयरिंग की वेबसाइट है जिसके ऊपर आप अपने आर्टिकल्स व पोस्ट शेयर कर सकते हैं और इसके माध्यम से भी आप यहाँ पर बहुत सारा traffic प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं लोग किस तरीके से यहाँ पर अपनी पोस्ट वगैरह शेयर कर रहे हैं, सेम उसी तरीके से आप भी यहाँ पर अपनी पोस्ट शेयर कर सकते हैं। अब इस वेबसाइट के माध्यम से आपको मंथली कितना traffic मिलता है वह किस कंट्री से मिलता है उसकी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। तो यहाँ पर हमने सिमिलर वेब को ओपन कर लिया है और आपको यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है बज़फीड के माध्यम से आपको मंथली 82 मिलियन तक का traffic मिल जाता है। वह जितना भी traffic आपको यहाँ पर मिलता है उसके अंदर 55% का traffic मिलता है यूनाइटेड स्टेट्स से। मीन्स अगर आप इस वेबसाइट के ऊपर कंसिस्टेंटली वर्क करते हैं डेफिनेटली आप यहाँ से बहुत सारा traffic प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ से आपको 5% का traffic मिलता है कनाडा से और करीब 5% का traffic मिलता है यूके से। मीन्स काफ़ी बेहतरीन वेबसाइट है। ओनली आपको यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करना है, पोस्ट वगैरह शेयर करना है और आप यहाँ से डिसेंट traffic प्राप्त कर सकते हैं। अब आपको इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करना है उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है। यहाँ पर आपको साइन अप का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, साइन अप इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस डालना है, कंटिन्यू इसके ऊपर क्लिक करना है, ईमेल एड्रेस को वेरीफाई करना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन को फिल करना है और बज़फीड डॉट कॉम के ऊपर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अगर आपकी गूगल, फेसबुक या एप्पल के ऊपर आईडी तो आप यहाँ पर सिंगल क्लिक में भी अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं।
एंड दोस्तों जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको सिंपली इसके ईमेल, इसके एड्रेस के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है कम्युनिटी, देन एंटर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है, क्रिएट न्यू पोस्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। एंड दोस्तों यहीं पर ही आपको अपनी पोस्ट को शेयर करना है, call to action देना है, लैंडिंग पेज का लिंक ऐड कर देना है और बस फ्री डॉट कॉम के ऊपर कोई पोस्ट शेयर हो जाएगी जो कुछ इस प्रकार से आपकी ऑडियंस को यहाँ पर दिखाई देगी। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर अपनी पोस्ट शेयर करना है और इसके माध्यम से आपको यहाँ पर बहुत सारा traffic प्राप्त कर लेना है। अब हम आज के तीसरे traffic source की बात करने वाले हैं। तो आज के हमारे तीसरे traffic source का नाम है Minds dot com. Minds dot com basically एक सोशल मीडिया की साइट है जिसके ऊपर आप अपनी पोस्ट व कंटेंट को शेयर कर सकते हैं और इसके माध्यम से आप यहाँ पर बहुत सारा traffic प्राप्त कर सकते हैं। अगर हम इस वेबसाइट के ऊपर दिखाएं कि लोग किस तरीके से यहाँ पर अपनी पोस्ट शेयर कर रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लोग किस तरीके से यहाँ पर अपनी पोस्ट शेयर कर रहे हैं। सेम इसी तरीके से आप भी यहाँ पर अपनी पोस्ट शेयर कर सकते हैं और इसके माध्यम से आप यहाँ पर बहुत सारा traffic प्राप्त कर सकते हैं। अब इस वेबसाइट के माध्यम से आपको मंथली कितना traffic मिलता है, वह किस कंट्री से मिलता है, उसकी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। तो यहाँ पर हमने सिमिलर वेब को ओपन कर लिया है और आपको यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है इस वेबसाइट के माध्यम से आपको मंथली छः लाख इकहत्तर हज़ार तक का traffic मिल जाता है। और जितना भी traffic आपको यहाँ पर मिलता है उसके अंदर फोर्टी परसेंट का traffic मिलता है यूनाइटेड स्टेट्स से। मीन्स अगर आप इस वेबसाइट के ऊपर कंसिस्टेंटली वर्क करते हैं डेफिनेटली आप यहाँ से बहुत सारा traffic प्राप्त कर सकते हैं। अब आपको इस वेबसाइट के ऊपर अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करना है उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है ज्वाइन नाउ का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है, पासवर्ड डालना है, पासवर्ड को कंफर्म करना है, टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है, ज्वाइन नाउ इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ईमेल आएगा जहां पर आपको अकाउंट वेरीफाई करने के लिए कहा जाएगा। तो आपको वहां पर अपने अकाउंट को वेरीफाई करना है और माइंड्स डॉट कॉम के ऊपर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपने कंटेंट को कैसे शेयर करना है उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो कंटेंट को शेयर करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, स्पीक योर माइंड, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको चैट जीपीटी के माध्यम से अपनी पोस्ट क्रिएट करना है, जिसको आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करना है, call to action देना है, लैंडिंग पेज का लिंक ऐड कर देना है। अगर आपके यहाँ पर प्रोडक्ट की इमेज है तो उसको भी आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। फाइनली आपको यहाँ पर आना है, पोस्ट, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर अपनी पोस्ट शेयर कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर अपने आर्टिकल्स को शेयर करना चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। उस केस में आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट ब्लॉग, इसके ऊपर क्लिक कर देना। अब आपको चैट जीपीटी के माध्यम से अपना आर्टिकल क्रिएट करना है। आपको अपने प्रोडक्ट के अनुसार इमेज क्रिएट करना है, जिसको आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। आर्टिकल का टाइटल डाल देना है, यहाँ पर आपको अपनी आर्टिकल की बॉडी डाल देना है, प्लस इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके माध्यम से आप यहाँ पर इमेज ऐड कर सकते हैं और इसके माध्यम से आपको यहाँ पर अपने ऐप लिंक को ऐड कर देना है, टेक्स्ट डालना है, मेटा टेक्स्ट डालना है, देन पब्लिश इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने आर्टिकल शेयर कर सकते हैं और इसके माध्यम से भी आप यहाँ पर बहुत सारा traffic प्राप्त कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर तीसरे तरीके की बात करने वाले हैं जिसके माध्यम से आप यहाँ पर traffic प्राप्त कर सकते हैं। तो तीसरे तरीके हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं ग्रुप्स का। तो सिंपली आपको ग्रुप्स इसके ऊपर क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पर अपने नीच अनुसार ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस केस में आपको डिस्कवर ग्रुप्स इसके ऊपर क्लिक करना है। नीच के अनुसार आपको यहाँ पर ग्रुप ज्वाइन करना है, ग्रुप के अंदर वैल्यू प्रोवाइड करना है, कंटेंट शेयर करना है और इसके माध्यम से आपको यहाँ पर traffic प्राप्त कर लेना है। अगर आप यहाँ पर खुद का ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं तो उस केस में आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट ग्रुप इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको अपने नीच के अनुसार ग्रुप क्रिएट करना है, वैल्यू प्रोवाइड करना है, ऑडियंस को बिल्ड करना है। फाइनली आप अपनी ऑडियंस को नर्चर कर सकते हैं और वहाँ से आप traffic प्राप्त कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर माइंस डॉट कॉम के ऊपर वर्क कर सकते हैं और इसके माध्यम से आप अपने एफर्ट लिंक्स, वेबसाइट्स, सीपे लिंक्स व अन्य कंटेंट के ऊपर traffic ड्राइव कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपके साथ तीन traffic source शेयर कर दिए हैं जिसके माध्यम से आप यहाँ पर traffic प्राप्त कर सकते हैं। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। कैसे इसके माध्यम से आपको यहाँ पर traffic प्राप्त करना है उसकी आपको नॉलेज प्राप्त होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं यहाँ पर आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कम से कम एक कमेंट वीडियो के अंदर डाल दें ताकि हमें यहाँ पर पता लग जाए कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है या नहीं लगी।